हेलो बच्चों, welcome to Winning Study Point e classes. हमने हमारे साइंस की लास्ट क्लास में इवेपोरेशन तक पढ़ लिया था और आज हमें स्टार्ट करना था फैक्टर्स अफेक्टिंग इवेपोरेशन। ठीक है, तो फैक्टर्स इफेक्टिंग इवेपोरेशन आज हमें पढ़ना है। इससे पहले मैं आपको दोबारा से एक बार रिवाइज करा देता हूं कि हमने लास्ट क्लास में इवेपोरेशन के बारे में क्या सीखा था। तो मैंने आपको बताया था इवेपोरेशन क्या होता है कि जब भी कोई लिक्विड अपने बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंचने से पहले इवेपोरेट हो जाता है, यानी कि अपने बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंचने से पहले लिक्विड से गैस स्टेट में चेंज जाता है, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इवेपोरेशन। मैंने आपको दो चीज में डिफरेंस बताया था। एक मैंने बताया था वेपोराइजेशन, जिसे हम बॉइलिंग भी बोलते हैं, और दूसरा मैंने बताया था इवेपोरेशन। दोनों में मैंने आपको डिफरेंस बताया था कि इनके बीच में क्या डिफरेंस है। मैंने बॉइलिंग या इवेपोराइजेशन ये बताया था कि जो अपने बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंचने के बाद इवेपोरेट होना शुरू होता है उसे हम कहते हैं वेपोराइजेशन या बॉइलिंग। ठीक है, और जो अपने बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंचने से पहले ही इवेपोरेट हो जाता है उसे हम कहते हैं इवेपोरेशन। और अपने बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंचने से पहले कैसे इवेपोरेट हो जाता है इस बारे में भी हमने बात की थी कि जैसे किसी भी लिक्विड को जब हम गर्म करते हैं तो वो उस एनर्जी को लेके और उसके अलावा अपने आसपास की एनर्जी को लेके अपनी एनर्जी को इतना कर लेता है कि जो उसके इंटर पार्टिकल फोर्स को ब्रेक कर सके। जब उसकी एनर्जी जो काइनेटिक एनर्जी है इंटर पार्टिकल एनर्जी से ज्यादा हो जाती है तो पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर दूर हो जाते हैं, और जब लिक्विड के पार्टिकल दूर दूर होते हैं तो वो गैस बन जाते हैं ऑब्वियसली, इसलिए वो क्या हो जाता है, इवेपोरेट। यानी कुछ लिक्विड का जो कुछ पार्ट होता है वो अपने बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंचने से पहले ही इवेपोरेट हो जाता है। उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इवेपोरेशन। ठीक है, आज हमें जो पढ़ना है वो यही पढ़ना है कि फैक्टर्स अफेक्टिंग इवेपोरेशन, मतलब वो कौन से फैक्टर्स हैं जिस जिनके ऊपर ये इवेपोरेशन डिपेंड करता है, यानी किन कारणों की वजह से ये इवेपोरेशन जल्दी हो सकता है, ज्यादा हो सकता है, और किन कारणों की वजह से वो कम हो सकता है। तो इसको इफेक्ट करने वाले चार फैक्टर्स हैं, ठीक है ना। इवेपोरेशन को इफेक्ट कर, इफेक्ट करने वाले चार फैक्टर्स हैं। पहला फैक्टर है सरफेस एरिया। Surface area, अब सरफेस एरिया कैसे इफेक्ट करता है इवेपोरेशन को, तो आप लिख सकते हैं the evaporation increases with the increase of with the increase of surface area. मतलब सरफेस एरिया के बढ़ने पर इवेपोरेशन बढ़ जाता है, ठीक है, सरफेस एरिया के बढ़ने पर इवेपोरेशन बढ़ जाता है। अब आप ये बात कैसे समझ सकते हैं? आप खुद देखते हैं, ये चीजें आप रोज देखते हैं अपने डेली लाइफ में, आपको ये चीजें दिखाई देती है कि सरफेस एरिया बढ़ने से कैसे सर इवेपोरेशन बढ़ जाता है। अभी आप कहाँ देखते हैं, मैं आपको एग्जांपल देता हूं। जैसे आप खुद सोचें कि अगर आपसे पानी का एक ग्लास गिर जाए, ठीक है, एक ग्लास के अंदर पानी है और आपसे वो गलती से गिर जाए, तो आप क्या करते हैं सबसे पहले? आप खुद सोचिए अपने दिमाग में कि अगर आपसे ग्लास के अंदर पानी है, वो पानी आपसे गिर जाता है जमीन पे या कहीं भी, तो आप सबसे पहले क्या करते हैं? तो सबसे पहले आप उसके ऊपर कोई कपड़ा रख के या आप उसको पोछा लगा देते हैं, ठीक है ना। आपके घरों में लगता होगा पोछा कि भाई कहीं पानी गिर गया पोछा लगा दिया, या आप वैसे भी पोछा लगा देते हैं, ठीक है, किसी चीज पे। तो मान लो पोछा लगा दिया आपने, ठीक है, उससे क्या हो गया कि जो पानी आप देख आप खुद देखते हैं कि जब पोछा लगा देते हैं, जो पानी थोड़ी सी जगह पे गिरा था हम उसको क्या करते हैं, पोछा लगा के फैला देते हैं, ठीक है, पोछा लगा के हम क्या कर देते हैं, पानी को फैला देते हैं। और पानी को फैला देने से वो क्या होता है, जल्दी इवेपोरेट हो जाता है। आप खुद ही देखना, या तो आप ये आज करके भी देख सकते हैं कि एक जगह पहले पानी थोड़ी सी जगह पे गिराओ, ठीक है, तो पानी को थोड़ी सी जगह पे गिराओ और उसको पोछा ना लगाओ, और दूसरी तरफ उतना ही पानी गिरा के उसको क्या करो, पोछा लगा दो बहुत दूर तक, सरफेस एरिया बढ़ा दो। तो आप खुद ही देखेंगे जहां कि भाई आप इसमें आपको देखना ये है कि कौन सा पानी जल्दी सूख जाता है, जिनको जिसको पोछा नहीं लगाया है या जिसको पोछा लगाया है। जिसको पोछा नहीं लगाया वो ज्यादा देर तक इवेपोरेट नहीं होगा, और जिसको पोछा लगा के अपना फैला दिया है पानी को, जिसको फैला दिया है, आप देखेंगे वो बहुत जल्दी इवेपोरेट हो जाता है और जल्दी इवेपोरेट होकर जल्दी सूख जाता है। यानी कि सरफेस एरिया बढ़ाने से रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ जाता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल और भी है, इसके बेसिस पे क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। जैसे इसके एग्जाम्पल है, इसके बेसिस पे आपके बुक में क्वेश्चन भी है, आपके पेपर में भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जब आप हॉट टी या मिल्क पीते हैं, कि अगर आपको गर्म चाय पीनी है या दूध पीना है तो आप कप में पिएंगे तो उसको पीने में आपको ज्यादा समय लगेगा, और उसी की जगह आप एक सॉसर में, ठीक है, एक सॉसर में या प्लेट में जब आप चाय को डाल के या दूध को डाल के फिर ठंडा करते हैं और फिर पी लेते हैं, तो आप आसानी से और जल्दी पी पाते हैं। जैसे आपको कभी हो रहा हो कि भाई आपको जल्दी कहीं जाने की जल्दी हो, उस टाइम पे आपको नाश्ता करना है, दूध चाय पीना, कुछ भी पीना है, तो आप क्या करते हैं, जल्दी से जल्दी पीना है तो क्या करते हैं, एक प्लेट लेते हैं, प्लेट में चाय डालते हैं और उसको जल्दी से पी जाते हैं, ठीक है।
तो भाई प्लेट में डालने से हम जल्दी कैसे पी पा रहे हैं? कप में ऐसा क्या है कि जो कप में ठंडा नहीं हो रहा चाय जल्दी और वो प्लेट में डालती जल्दी ठंडा हो जाता है? यस, तो इसका कारण ये है कि जब कप में आप चाय पीते हैं तो कप का एरिया कम होता है, ठीक है। कप का एरिया कम होने की वजह से उसमें चीजें जल्दी ठंडी नहीं होती, पर जब आप उसको सॉसर में यानी प्लेट में किसी चीज में भी डाल लेते हैं तो उसका एरिया बढ़ जाता है, और एरिया बढ़ने की वजह से उसका रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ जाता है, और जल्दी इवेपोरेट होने की वजह से चीजें जल्दी ठंडी हो जाती है, और जल्दी ठंडी होने के बाद आप आसानी से उसको जल्दी से पी पाते हैं। तो ये क्वेश्चन आपके बुक में बनता है कि क्वेश्चन आपके बुक में लिखा हुआ है कि why is it easy to have tea और कॉफी इन अ सॉसर, ठीक है ना। हॉट टी और कॉफी जब सॉस आप सॉसर में कैसे आसानी से पी पाते हैं rather than a in a rather in a cup, ठीक है। कि कप में पीने की बजाय आप जब उसको प्लेट में या सॉसर में डाल के पीते हैं तो आप जल्दी कैसे पी पाते हैं? तो इसका कारण यही है कि सॉसर में डालने पे उसके उसका सरफेस एरिया जो है वो बढ़ जाता है, ठीक है। सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ जाता है, और रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ने की वजह से वो जल्दी ठंडा हो जाता है और हम आसानी से पी पाते हैं। ये बात आपको समझ में आ गई। तो पहला जो इसका फैक्टर है वो है सरफेस एरिया, कि सरफेस एरिया बढ़ा देने से क्या होता है, सरफेस एरिया बढ़ा देने से रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ जाता है। आप ये एक चीज ये चीज आप एक और जगह देख सकते हैं कि जैसे आपने मान लो आप कपड़े आपके धुले, ठीक है ना, और कपड़े धुलने के बाद आप देखते हैं कि कपड़ों को फैला के रखा जाता है, ठीक है ना। मतलब जब भी जो धूप में आप डालते हैं कपड़े सूखने के लिए तो फैला के डालते हैं, उनको मोड़ के नहीं डालते। तो एक बार आप ये भी ट्राई करके देख सकते हैं कि आप दो कपड़े धो, एक कपड़े को फैला के डालो और एक कपड़े को मोड़ के एकदम मोड़ के डाल दो, तो आप देखेंगे जो कपड़ा फैला के डाला है वो जल्दी सूख जाएगा और जो कपड़ा आपने मोड़ के डाला है उसको सूखने में टाइम लगेगा। इसका कारण भी यही होगा, जिस कपड़े को आप फैला देंगे तो उसका सरफेस एरिया बढ़ जाएगा, सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से उसका इवेपोरेशन बढ़ जाएगा और कपड़ा जल्दी सूख जाएगा। और जिस कपड़े को आपने मोड़ रखा है उसका एरिया कम है, एरिया कम होने की वजह से उसका इवेपोरेशन भी कम होगा, समझ में आ रही बात, और वो जल्दी नहीं सूखेगा। तो ये इसका कारण हो गया। इसका दूसरा कारण है, दूसरा फैक्टर है इंक्रीज या सरफेस सरफेस एरिया के बाद दूसरा जो इसका फैक्टर है वो है टेम्परेचर। टेम्परेचर, ठीक है ना। तो टेम्परेचर में क्या है, ठीक है, इंक्रीज इन टेम्परेचर या टेम्परेचर बोल सकते हैं आप कि भाई टेम्परेचर के बढ़ने से यहां भी क्या होता है कि the evaporation increases with the increase of temperature and vice versa. सब में उल्टा भी होता है, मतलब सरफेस एरिया बढ़ाने पे अगर टेम्परेचर ओ सॉरी इवेपोरेशन बढ़ जाता है तो वाइस वर्सा का मतलब है उल्टा, कि सरफेस एरिया को घटाने पे इवेपोरेशन कम भी हो जाएगा। यहाँ भी वही बात है, टेम्परेचर को बढ़ाने पे इवेपोरेशन बढ़ जाएगा एंड वाइस वर्सा, यानी कि टेम्परेचर को घटाने पे इवेपोरेशन घट भी जाएगा। इस बात का भी ध्यान रखना है, बढ़ाने पे बढ़ जाएगा, घटाने पे घट जाएगा। तो टेम्परेचर को बढ़ाने पे इवेपोरेशन बढ़ जाएगा, टेम्परेचर को घटाने पे इवेपोरेशन घट जाएगा। तो टेम्परेचर के बारे में भी पता है आपको कि भाई खुद ही आप सोच सकते हैं कि इवेपोरेशन कब बढ़ जाता है, जब टेम्परेचर बढ़ जाता है। ठीक है, कि टेम्परेचर बढ़ाने से इवेपोरेशन भी बढ़ जाता है। इसका एग्जाम्पल इसका एग्जाम्पल भी आप देख सकते हैं कि जब आप कपड़े धोते हैं तो कपड़े धोने के बाद आप कहाँ डालते हैं उसको, तो आप कहेंगे कि धूप में। ठीक है ना, कपड़े धोने के बाद हम उसे कहाँ डालते हैं, धूप में। सूखने के लिए कहाँ डालते हैं, धूप में डालते हैं। धूप में क्यों डालते हैं, धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। तो इसका भी आप एक प्रैक्टिकल कर सकते हो कि आप कपड़े धोने के बाद एक एक कपड़े को धूप में सुखाओ और एक कपड़े को छांव में सुखाओ। तो आपको ये चेक करना है कि किस में जल्दी सूख रहा है। तो आप ये चीज देखेंगे कि धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं और छांव में कपड़े जल्दी नहीं सूखते। ठीक है ना, तो जब आप धूप में सुखाएंगे ज्यादा सूखेगा। धूप में जल्दी क्यों सूख रहा है, क्योंकि धूप में टेम्परेचर ज्यादा होता है। तो जब टेम्परेचर ज्यादा होगा तो कपड़े भी जल्दी सूख जाएंगे, और टेम्परेचर जब कम होता है तो चीजें सूखने में देर लगती हैं। ठीक है, ये बात, ये तो नॉर्मल चीजें जो आप रोज के रोज के कामों में आप इसको फील करते हैं। ठीक है ना, तो इसमें कोई अलग सी बात है ही नहीं, ये चीजें आप रोज फील करते हैं, आप रोज देखते हैं, तो इसको समझने में आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तीसरा क्या है, तीसरा है ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी पर ह्यूमिडिटी का जो रिलेशन है ना वो इनसे अलग है। इसमें क्या था कि इवेपोरेशन बढ़ जाता है सरफेस एरिया के बढ़ने से, और यहाँ भी वही है कि टेम्परेचर के बढ़ने से भी इवेपोरेशन बढ़ जाता है। पर यहाँ पे उल्टा है कि the evaporation increases with the decrease of humidity and vice versa.
यहाँ पे उल्टा है। यहाँ पे ह्यूमिडिटी में क्या होता है, ह्यूमि, तो ह्यूमिडिटी में ये होता है कि ह्यूमिडिटी जब बढ़ता है तो इवेपोरेशन कम हो जाता है, और ह्यूमिडिटी जब घटता है तब इवेपोरेशन बढ़ जाता है। अब सबसे पहली वर्ड यहाँ पे वर्ड आया ह्यूमिडिटी। अब कई लोगों को इसी वर्ड का मतलब नहीं पता होता। हिंदी में अगर बात करें तो हिंदी में इसका नाम है आर्द्रता। आर्द्रता, ठीक है। आर्द्रता क्या होती है भाई, या ह्यूमिडिटी क्या होती है? तो ये होता है amount of water in air, amount of water in air, कि भाई एयर के अंदर वाटर की मात्रा। अगर एयर में वाटर ज्यादा है यानी कि ह्यूमिडिटी ज्यादा है, और एयर में वाटर कम है यानी ह्यूमिडिटी कम है। अब आप खुद सोचो कि जब भी हम कोई चीज को इवेपोरेट करते हैं तो उसका वाटर जो है कहाँ जाता है? जब भी आप पानी को इवेपोरेट करते हैं, आपने पोछा लगाया, मान लो आप पानी गिर गया, आपने पोछा लगा दिया, और पोछा लगाने के बाद वो पानी इवेपोरेट हो गया, तो वो पानी कहाँ गया? इवेपोरेट होने के बाद पानी कहाँ जाता है वो? तो आप कहेंगे कि इवेपोरेट होने के बाद वो पानी एयर में चले जाता है। कहाँ चले जाता है? एयर में। तो वो पानी कहाँ चले जाता है? एयर में चले जाता है, ठीक है ना। तो आप खुद ही सोचें कि ह्यूमिडिटी की बात क्या मैं क्या बता रहा हूँ। ह्यूमिडिटी क्या होता है? ह्यूमिडिटी होता है amount of water in air, कि पानी में एयर का हो, सॉरी गलत बोल दिया मैंने, एयर में पानी का होना, ठीक है ना, एयर के अंदर पानी का होना, कि भाई वाटर वेपर्स पानी के अंदर, एयर के अंदर वाटर वेपर्स कितने हैं, ठीक है। तो खुद ही सोचें, जब ह्यूमिडिटी ज्यादा होगी, ह्यूमिडिटी ज्यादा का मतलब जब एयर में वाटर वेपर्स ज्यादा होंगे, तो जब एयर में वाटर वेपर पहले से ज्यादा है तो बताओ कि क्या और वाटर वेपर्स उसमें जा पाएंगे? तो आपका आंसर होगा नहीं, ठीक है। जब वाटर वेपर्स उसमें पहले से ही होंगे ना, तो उसमें और वाटर वेपर्स का आना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। यानी कि जब ह्यूमिडिटी ज्यादा होगी तब आप किसी चीज को सुखाएंगे तो वो जल्दी नहीं सूखेगी। क्यों? क्योंकि पहले से ही एयर के अंदर बहुत सारा वाटर वेपर प्रेजेंट है, तो आप और उसके अंदर इवेपोरेट करके वाटर वेपर भेजने की कोशिश करेंगे तो ऐसा होना थोड़ा कठिन हो जाएगा, ठीक है। और जब वाटर जब एयर के अंदर वाटर वेपर की कमी होती है, जब उसके अंदर वाटर वेपर कम होते हैं तो क्या होता है, तब आप जब किसी चीज को इवेपोरेट करते हैं तो वो जल्दी इवेपोरेट हो जाता है, क्योंकि पहले से हवा में पानी की कमी है, आप जब इवेपोरेट करते हैं तो जल्दी जल्दी इवेपोरेट हो जाता है, ठीक है। अब ये चीज हमें कहाँ देखने को मिलती है? ये चीज हमें बारिश के मौसम में देखने को मिलती है। जब बारिश का मौसम होता है तब हवा के अंदर ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। उस टाइम हमें हमारे हवा में बहुत सारा पानी होता है, बहुत सारा वाटर वेपर होता है, यानी कि उसके अंदर ह्यूमिडिटी होती है। उस टाइम पे जब आप कपड़े सुखाने की कोशिश करते हैं तो आपके कपड़े जल्दी नहीं सूखते, ठीक है। जब ह्यूमिडिटी का टाइम होता है, जब आप जब बारिश आती है, बारिश आती है तो बारिश में हमारे एयर की ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, और उस टाइम पे जब आप कपड़े सुखाने की कोशिश करते हैं तो कपड़े जल्दी नहीं सूखते। इसका कारण यही होता है कि हवा के अंदर पहले से ही बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है, तो और वाटर वेपर्स उसमें नहीं आ सकते हैं, इस वजह से आपके कपड़े सूखने में टाइम लग जाता है। ये बात आपको समझ में आ रही है? तो ह्यूमिडिटी में क्या होता है, जब ह्यूमिडिटी इंक्रीज होती है तो उससे इवेपोरेशन डिक्रीज हो जाता है, और जब ह्यूमिडिटी डिक्रीज होती है तो उससे इवेपोरेशन बढ़ जाता है। तो ह्यूमिडिटी के साथ इसका इनवर्स रिलेशन होता है, बाकी दोनों के साथ इसके साथ डायरेक्ट रिलेशन है, बट ह्यूमिडिटी के साथ इवेपोरेशन का इनवर्स रिलेशन होता है। ठीक है, अब हमारा चौथा एक और फैक्टर है, चौथा फैक्टर। तो फोर्थ फैक्टर आप देखेंगे, फोर्थ फैक्टर है विंड स्पीड। विंड स्पीड या स्पीड ऑफ विंड आप बोल सकते हैं, ज्यादा अच्छा लगेगा बोलने में, speed of wind, speed of wind, ठीक है ना। हिंदी में कहेंगे तो वायु का वेग, ठीक है ना। तो इसके साथ भी डायरेक्ट रिलेशन होता है। The evaporation increases with the increase of wind speed and vice versa, कि विंड स्पीड के बढ़ने पे इवेपोरेशन बढ़ जाता है एंड विंड स्पीड के घटने पे इवेपोरेशन घट जाता है। अरे आप खुद समझे, खुद सोचें ये बात कि भाई जब हवा तेज चलती है तो इवेपोरेशन भी जल्दी हो जाता है, हवा धीरे चलती है तो इवेपोरेशन भी धीरे होता है। इसका एग्जाम्पल हमने एक ही एग्जाम्पल से सारी चीजें समझ सकते हैं। हम सारी बात कर रहे हैं पोछा लगाने से लेके, ठीक है ना, ये आप खुद ही देख रहे हैं, हम जब से इसी के बारे में बात कर रहे हैं पोछा लगाना है, जो कि आप अपने घर में रोज देखते हैं, या आप खुद लगाते हैं या आपके घर में कोई और लगा रहा है तो उसको लगाते हुए देखते हैं, ठीक है। खुद लगा रहे हैं, मैंने अगर बोला इस बात पे बुरा मत मानना, क्योंकि अपने घर का काम करना कोई बुरी बात नहीं होती, ठीक है ना, कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो आ, बात कर रहे हैं हम पोछा लगाने की कि भाई पोछा लगाते हैं तो उस टाइम क्या होता है कि अगर हमें पानी को जल्दी सुखाना है तो पहली बात पानी कहीं गिरा है तो हमें पोछा लगा, उसको क्या करना है, जल्दी सुखाना है। पहले हमने पोछा लगा दिया, हम चाहते हैं कि और जल्दी सूख जाए तो हम क्या करेंगे, उसके साथ पंखा चला देंगे, ठीक है। तो पंखा चलाने से क्या हो जाएगा, और जल्दी सूख जाएगा। आप खुद ही करते हैं, ठीक है, कि भाई पोछा लगा दिया, अब हम चाहते हैं उसको और जल्दी सुखाना तो हम क्या करते हैं, पंखा चला देते हैं। पंखे कूलर जो भी है हम सब सब चला देते हैं, उससे वो जल्दी सूख जाता है। उससे वो जल्दी क्यों सूख जाता है कि जब आप पंखा चला देते हैं तो पंखा चलाने से विंड स्पीड बढ़ जाती है, और विंड स्पीड जब बढ़ जाती है तो विंड क्या करता है, विंड अपने साथ साथ पानी के छोटे छोटे पार्टिकल को लेके उड़ जाता है, ठीक है ना। जैसे विंड उड़ रही है, विंड ब्लो फ्लो कर रही है, ठीक है ना, तो फ्लो कर रही है तो साथ साथ क्या होती है, पानी के पार्टिकल्स को साथ में लेके उड़ जाती है, ठीक है, वो पानी के पार्टिकल्स को अपने साथ लेके उड़ जाती है और जिस वजह से इवेपोरेशन भी जल्दी हो जाता है। ये बात समझ में आ रही है? तो विंड की एनर्जी ज्यादा होने की वजह से वो उसको पार्टिकल्स जो वाटर पार्टिकल्स हैं उनको अपने साथ लेके उड़ जाती है, जिसकी वजह से इवेपोरेशन बढ़ जाता है। तो यहाँ भी वही हो रहा है कि विंड स्पीड बढ़ने से आपका इवेपोरेशन बढ़ जाता है। तो बस ये चार फैक्टर हैं जो आपको इसमें समझने हैं, ठीक है। तो चार फैक्टर हैं जो इफेक्ट करते हैं इवेपोरेशन को। तो फैक्टर इफेक्टिंग इवेपोरेशन कितने हैं? चार। पहला आपका था सरफेस एरिया, कि सरफेस एरिया के बढ़ने पे इवेपोरेशन बढ़ जाता है। दूसरा टेम्परेचर, टेम्परेचर के बढ़ने पे सरफेस इवेपोरेशन बढ़ जाता है और टेम्परेचर के घटने पे इवेपोरेशन कम हो जाता है। तीसरा था ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी बढ़ने पे इवेपोरेशन कम हो जाता है और ह्यूमिडिटी कम कम होने पर इवेपोरेशन बढ़ जाता है। और चौथा है speed of wind, speed of wind बढ़ने पे इवेपोरेशन बढ़ जाता है और स्पीड ऑफ विंड कम होने पे इवेपोरेशन कम हो जाता है। तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंटली याद रखना है, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, और आपको इसे याद रखना है। ये पेपर में आता है बहुत बार कि भाई what are the factors affecting evaporation, तो आपको चार इफेक्ट लिखने हैं कि increase in surface area, increase in temperature, decrease in humidity, increase in wind speed. आप ऐसे करके भी लिख सकते हैं, आपकी बुक में लिखा हुआ है, ठीक है, आपके एन सी ई आर टी बुक में लिखा हुआ है इंक्रीज इन सरफेस एरिया। आपको सिर्फ पॉइंट्स लिखने हैं, उनके अंदर जो वो एग्जाम्पल लिखे हैं वो नहीं लिखना, सिर्फ देखना आपको फैक्टर इफेक्टिंग इवेपोरेशन लिखा हुआ है आपके बुक में, उसके बाद चार पॉइंट्स लिखे हुए हैं, ठीक है। तो उनके पहली हेडिंग हेडिंग लिखनी है। पहला है इंक्रीज इन सरफेस एरिया, दूसरा है increase in humidity, sorry increase in temperature, तीसरा है डिक्रीज इन ह्यूमिडिटी और चौथा है increase in wind speed of wind, ठीक है। तो ये था आपका फैक्टर इफेक्टिंग इवेपोरेशन। अब हमें बढ़ना है हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो है how does evaporation cause cooling. तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो एक क्वेश्चन के फॉर्म में है, वो लिखा हुआ है कि how does evaporation cause cooling, how does evaporation cause cooling. Hindi में कहें तो वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है, ठीक है, वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है। तो इसका आंसर क्या है कि इवेपोरेशन की वजह से कूलिंग कैसे होती है, इसमें हमें ये बताना है। तो आप खुद देखें होता क्या है कि जब भी आप किसी चीज का इवेपोरेशन करते हैं तो क्या होता है, जैसे मान लो कोई ये लिक्विड है, ठीक है, तो लिक्विड में इवेपोरेशन जब होता है, मैंने आपको बताया था इवेपोरेशन कैसे होता है। इवेपोरेशन के अंदर जो पार्टिकल ऑफ लिक्विड होते हैं ना, वो अपने आसपास की एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं। क्या करते हैं? अपने आसपास की एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं और अपने आसपास की एनर्जी को एब्जॉर्ब करके अपनी एनर्जी की, अपनी काइनेटिक एनर्जी को इतना कर लेते हैं जो अपने इंटर पार्टिकल फोर्स को तोड़ सके, ठीक है ना, जो उसके इंटर पार्टिकल फोर्स को तोड़ सके। और वो जब इंटर पार्टिकल फोर्स तोड़ देंगे उससे ज्यादा एनर्जी हो जाएगी तो पार्टिकल्स आपस में दूर दूर हो जाएंगे, और जब लिक्विड के पार्टिकल दूर दूर हो जाएंगे तो वो क्या बन जाएगा? गैस। ये बात समझ में आ रही है? तो ये बात हमने शुरू में ही समझी है कि लिक्विड के पार्टिकल, मतलब ये इवेपोरेशन कैसे होता है, ये अपने आसपास की एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं। तो आप खुद सोचोगे कि भाई जब ये अपने आसपास की एनर्जी को एब्जॉर्ब करके इवेपोरेट हो गया तो इसका मतलब है कि आसपास की एनर्जी क्या हो जाती है? कम हो जाती है। उसके आसपास की एनर्जी क्या हो जाती है? कम हो जाती है। और जब किसी चीज की एनर्जी कम हो जाती है तो उसमें क्या हो जाती है? सीधी सी बात है, वो ठंडा हो जाएगा। एनर्जी कम होने की वजह से ठंडा हो जाता है। ये चीज हमने लेटेंट हीट वाले में भी पढ़ा था ना, कि हमने पढ़ा था ना कि जीरो डिग्री पे कौन ज्यादा ठंडा है, बर्फ है या पानी है। तो हमने बात करी थी कि बर्फ है क्योंकि उसमें एनर्जी कम होती है और लिक्विड में यानी जो वाटर होता है उसमें एनर्जी ज्यादा होती है। तो यहाँ पे आप खुद देख रहे हैं कि जब वो अपने आसपास की एनर्जी को एब्जॉर्ब करके इवेपोरेट हो जाता है तो उसकी वजह से क्या होगा, आसपास एनर्जी कम हो जाएगी, और एनर्जी कम हो जाएगी इस वजह से वो जो लिक्विड है वो कैसा हो जाएगा, वो कूल हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। तो ये इसका आंसर है कि इवेपोरेशन से कूलिंग कैसे होती है। तो आपको लिखना है कि इवेपोरेशन में लिक्विड पार्टिकल अपने आसपास की एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं और अपनी काइनेटिक एनर्जी को अपने लेटेंट हीट ऑफ इवेपोरेशन के बराबर कर लेते हैं, ठीक है, और उसको लेके वो इवेपोरेट हो जाते हैं। तो जब वो इवेपोरेट हो जाता है तो आसपास की एनर्जी जो है कम हो जाती है, और आसपास की एनर्जी कम होने की वजह से वो एरिया कैसा हो जाता है, कूल हो जाता है, या वो लिक्विड कैसा हो जाता है, कूल हो जाता है। तो इसकी वजह से कूलिंग होती है, ठीक है। एक बार मैं इसको लिखवा भी रहा हूं आपको, तो आप ध्यान से देख लो कि इसका आंसर लिखना कैसे है। तो देखेंगे आंसर, ठीक है, ये आंसर आपके बुक में से लिखा हुआ है, जहां पे आपका लिखा हुआ है how does evaporation cause cooling, वही आंसर आपका एन सी ई आर टी का आंसर लिखा हुआ है, ठीक है ना, स्टैंडर्ड आंसर है। तो इन आंसर ये लिखा हुआ है कि in an open vessel the liquid keeps on evaporating, कि जब एक खुला बर्तन होता है तो आप किसी खुले बर्तन में लिक्विड या पानी कुछ भी छोड़ देते हैं, कोई सा भी लिक्विड छोड़ देते हैं, तो वो लगातार इवेपोरेट होता रहता है। इवेपोरेट कैसे होता है? इवेपोरेट मैंने अभी बताया, वो अपनी लिक्विड की एनर्जी को लेके इवेपोरेट हो जाता है। लिक्विड में उसके आसपास जो भी एनर्जी है वो उसको लेता है और इवेपोरेट हो जाता है। The particles of liquid absorb energy from the surrounding, जो पार्टिकल्स ऑफ लिक्विड होते हैं वो अपने सराउंडिंग से, अपने आसपास से एनर्जी लेते हैं। To regain the energy lost during the evaporation. जैसे आ, पहले लिक्विड ने आसपास से एनर्जी ली और वो इवेपोरेट हो गया, अब वो इवेपोरेट हो गया तो जो बचा हुआ लिक्विड है वो अपने आसपास से फिर से मतलब आसपास की एनर्जी लेगा, ठीक है। पहले लिक्विड ने अपनी एनर्जी ली, लिक्विड के अंदर की सारी एनर्जी ली और उसको कुछ पार्टिकल को इवेपोरेट कर दिया। अब अंदर एनर्जी की कमी हो गई तो वो अपने आसपास की एनर्जी को ले लेगा और अपनी आसपास की एनर्जी को ले लेगा। इस वजह से this absorption of energy from the surrounding make the surrounding cold cold. तो इसी वजह से जो आसपास का जो एरिया होगा वो कैसा हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। जब आसपास से वो लिक्विड एनर्जी को ले लेगा तो उस वजह से आसपास का एरिया कैसा हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। यही सेम आंसर हिंदी मीडियम में आपके बुक में लिखा हुआ है, तो आप वहां से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। जहां पे लिखा होगा कि वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है, जस्ट उसके नीचे ये आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसके बेसिस पे आपके बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। ये तो आपका एक मतलब टॉपिक हो गया, इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं जो कि मैं आपसे डिस्कस करता हूं, ठीक है। और एग्जाम में ये हंड्रेड परसेंट आते ही आते हैं, ये आपके फर्स्ट टर्म के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएंगे, इसलिए आप इसको ध्यान से समझ लीजिए, ठीक है ना, कि हाउ मतलब ये इवेपोरेशन की वजह से कूलिंग होती है, इस बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। जिसमें से पहला क्वेश्चन है कि अगर आप अपने हाथ पे एसीटोन या परफ्यूम कुछ भी डालते हैं तो आपको ठंडा महसूस क्यों होता है? तो आप कभी खुद देखो कि अगर आप अपने हाथ पे एसीटोन डालो, थिनर डालो, ठीक है ना। एसीटोन क्या होता है, जिस जिससे आप अपना नेल पॉलिश हटाते हैं, ठीक है ना, लड़कियां जिससे अपना नेल पॉलिश हटाती हैं वो होता है। और बाकी या परफ्यूम या हम ऐसा कुछ भी डालते हैं तो हमें हाथ में बड़ा ठंडा फील होता है। तो इसका कारण क्या है? तो इसका कारण यही है, जब आपने हाथ पे आप एसीटोन या परफ्यूम डालते हैं तो वो परफ्यूम आपके हाथ की एनर्जी को लेकर लेके, ठीक है ना, आपके जो पाम, पाम मतलब हथेली, हथेली की एनर्जी को लेगा और इवेपोरेट हो जाएगा, और इस वजह से आपके हाथ में कैसा फील होगा, ठंडा, क्योंकि उसने यहाँ की एनर्जी ले ली, ठीक है। तो जब वो परफ्यूम आपके हाथ, आपके पाम की यानी आपकी हथेली की एनर्जी लेके इवेपोरेट हो जाएगा तो यहाँ की एनर्जी कम हो जाएगी, और एनर्जी कम होने की वजह से हमें कैसा फील होगा, ठंडा फील होगा। तो ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन आपके बुक में दे रखे हैं लास्ट में, जिसके जो कि इसी बेसिस पे हैं और इसमें हमसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे और कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो मैं बताता हूं आपको। जैसे अगला क्वेश्चन ये है कि कुछ लोग गर्मियों के टाइम में अपने छतों पे पानी डालते हैं, पानी का छिड़काव करते हैं। आप देखते हैं after a hot summer day people sprinkle water on their roof, ठीक है, कि लोग अपने छतों पे पानी डालते हैं। तो इसका कारण क्या है? तो आप देखते हैं भाई गर्मी में पूरे दिन धूप पड़ती है आपके छतों पे, ठीक है, तो जिसकी वजह से आपके छत जो होते हैं काफी ज्यादा गर्म हो जाते हैं, ठीक है। दिन भर धूप पड़ने की वजह से छत जो है बहुत ज्यादा गर्म हो जाते हैं। तो जब आप उस छत के ऊपर पानी डालेंगे तो वो क्या होगा कि पानी जो आपने डाला है वो वाटर उस छत की गर्मी को लेकर, जो पूरे दिन उसमें हीट मतलब उस पर हीट एनर्जी पड़ी है तो उसकी वजह से वो गर्म हो गया, वो उस गर्मी को लेगा और वो पानी क्या हो जाएगा, इवेपोरेट। तो पानी उस गर्म छत की गर्मी को लेके इवेपोरेट हो जाएगा, जिसकी वजह से छत जो है वो कैसा हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। इसलिए लोग रात को छत पे, शाम को छत पे पानी डालते हैं। ये बात समझ में आ रही है? तो गर्मियों में पानी क्यों डाला जाता है छत पे? ताकि जो वाटर है वो छत की गर्मी के को लेगा, यानी उसके आसपास की गर्मी को लेगा, सराउंडिंग की, और लेके वो इवेपोरेट हो जाएगा। इवेपोरेट होने से छत कैसा हो जाएगा, ठंडा, ठीक है ना। इसलिए लोग छतों पे पानी डालते हैं। और भी बहुत सारे क्वेश्चन इसी बेसिस पे पूछे जाते हैं, सबका आंसर यही है। सब में आपको ये लिखना है कि आसपास की एनर्जी को लेके इवेपोरेट हो जाता है तो वो ठंडा हो जाता है। जैसे अगला क्वेश्चन ये है आपसे, बहुत ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये वाला क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है और मैक्सिमम टाइम्स आपके एग्जाम में पूछा जाता है। और क्वेश्चन ये है कि why do we wear cotton clothes during summer, कि हम गर्मियों के समय कॉटन के क्लोथ्स क्यों पहनते हैं, यानी कि आ, सूती कपड़े क्यों पहनते हैं, ठीक है ना। गर्मियों के समय हम सूती कपड़े क्यों पहनते हैं, ये आपका क्वेश्चन है। तो इसका आंसर भी बहुत आसान और वही इसी बेस इसी बेसिस पे है कि देखो गर्मी के टाइम में हमारा क्या होता है कि हम लोगों को पसीना आता है बहुत ज्यादा। गर्मी के समय में हम हमारे शरीर में बहुत ज्यादा पसीना आता है, और जो कॉटन क्लोथ्स होते हैं ना, cotton clothes good absorber of water होते हैं, ठीक है, गुड एब्जॉर्बर ऑफ वाटर, कि कॉटन क्लोथ्स जो होते हैं वो पानी को बहुत ज्यादा अच्छे से सोखते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम गर्मियों में सूती कपड़े पहनते हैं ताकि जो हम हमारे बॉडी में जो पसीना आ रहा है वो कॉटन क्लोथ्स उस पसीने को सोख लेंगे, और पसीने को सोखने के बाद वो क्या हो जाएगा, उसमें से इवेपोरेट हो जाएगा और उससे हमारा शरीर जो है वो ठंडा रहेगा। इसलिए हम गर्मियों में कॉटन क्लोथ्स पहनते हैं। अब कॉटन क्लोथ्स के अलावा कोई और तरह का कपड़ा पहनेंगे, कोई किसी सिंथेटिक फाइबर का कपड़ा पहनेंगे तो आपके बॉडी में अनकंफर्टेबल आपको फील होगा। जैसा कि हम आपने एट्थ क्लास में पढ़ा है, ये एक चीज आपने एट्थ क्लास में पढ़ी है, जो आपका पॉलीमर वाला मतलब फाइबर, नेचुरल फाइबर वाला चैप्टर था। नेचुरल फाइबर वाले चैप्टर में आपने यही चीज पढ़ी थी, या फाइबर्स के बारे में था उसमें, सॉरी सिंथेटिक फाइबर्स के बारे में था, ठीक है ना। नेचुरल फाइबर भी था, सिंथेटिक फाइबर भी था। और आपने पढ़ा था कि जब सिंथेटिक फाइबर यानी कि सिंथेटिक कपड़े जो आप पहनते हैं तो उस वो जो है वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करते। वाटर को एब्जॉर्ब ना करने की वजह से वो जब आपको पसीना आता है तो अंदर काफी अनकंफर्टेबल फील होता है। इसलिए हम गर्मियों के समय में अवॉइड करते हैं सिंथेटिक कपड़े पहनना। ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? और कॉटन क्लोथ्स इसलिए पहनते हैं ताकि वो पानी को यानी कि पसीने को एब्जॉर्ब कर ले और उससे पसीना क्या हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा और हमारी बॉडी जो है ठंडी रहेगी। गर्मियों में हमें ठंड क्या चाहिए कि हमारा शरीर ठंडा रहे, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है? और गर्मियों में हमें पसीना क्यों आता है, ये भी क्वेश्चन है, तो इसका भी कारण यही है। गर्मियों में हमें पसीना क्यों आता है, तो इसका भी आंसर यही है कि गर्मियों में हमारी बॉडी जो है फंक्शन इस तरीके से करती है कि आ, आपकी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहे, ठीक है ना। तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि our body our body Work during the summer to to control its temperature, ठीक है ना, इसके टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए काम करती है। For this it release sweat, ठीक है ना, our our body release sweat, तो हमारी बॉडी जो है स्वेट रिलीज करती है, पसीना रिलीज करती है। और पसीना रिलीज करने से क्या होता है कि वो पसीना हमारी बॉडी की जो गर्मी है उसको लेके इवेपोरेट हो जाता है और हमारे जो बॉडी है उस वजह से कैसा फील होता है, ठंडा फील होता है। तो इसका आंसर भी यही है, ठीक है। और भी बहुत सारे क्वेश्चन है जो इसी चीज पे डिपेंड करते हैं। जैसे एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि जो गर्मियों में मटके का पानी ठंडा कैसे हो जाता है, ठीक है ना, जो मटके का पानी होता है वो ठंडा कैसे हो जाता है। तो इसका भी आंसर यही है कि मटके में क्या होता है ना, स्मॉल पोर्स होते हैं, माइक्रो पोर्स। मटके में बहुत छोटे छोटे छेद होते हैं, ये छोटे छोटे छेद में से पानी जो है ना रिस कर बाहर आ जाता है, ठीक है। और वो जो होता है, जो मटके के अंदर पानी है उसके अंदर की एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और इवेपोरेट हो जाता है, ठीक है। जो पानी जो रिस के बाहर आ गया है माइक्रोपोर्स से, वो मटके के अंदर वाले पानी की गर्मी को लेता है, यानी उसके एनर्जी को लेता है और इवेपोरेट हो जाता है, जिसकी वजह से जो अंदर पानी होता है वो कैसा हो जाता है, ठंडा। तो हर क्वेश्चन का आंसर आपको इसी तरीके से देना है। ये बात समझ में आ रही है? और भी क्वेश्चन है इसके ऊपर, बहुत सारे क्वेश्चन है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देता हूं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गर्मियों के समय में आपको जो बर्फ वाले पानी का गिलास होता है उसके चारों तरफ वाटर वेपर क्यों नजर आते हैं? होता है ना, गर्मियों में जब आप ठंडा पानी पीते हैं तो ठंडे पानी के गिलास के बाहर आप देखते हैं एकदम वाटर ड्रॉपलेट्स जम जाते हैं। तो इसका कारण क्या है? तो इसका कारण भी यही है। होता क्या है कि जैसे आपका ये गिलास है, गिलास के अंदर बर्फ बर्फ वाला पानी है, ठीक है, बर्फ, ये बर्फ है और पानी है, तो आप देखते हैं बाहर बाहर ना ऐसे ड्रॉप्स जम जाते हैं। इसका कारण क्या होता है? अब क्या इसमें भी ऐसा होता है कि पानी अंदर से बाहर आ जाता है? तो नहीं, पानी इसमें अंदर से बाहर नहीं जाता। इसमें क्या होता है कि जो एयर होती है, मैंने बताया आपको एयर में वाटर वेपर्स होते हैं, ठीक है ना, एयर में वाटर वेपर्स होते हैं। तो वही जब एयर के अंदर वाले वाटर वेपर्स इसके कांटेक्ट में आते हैं, जब इस गिलास के कांटेक्ट में आते हैं तो ग्लास कैसा है, ठंडा, और वाटर वेपर गैस ब, गैस बना हुआ है क्योंकि उसका टेम्परेचर ज्यादा है। तब तो जब ये इससे टकराते हैं ना, जब एयर इससे टकराता है तो इसके आसपास का एरिया ठंडा हो जाता है। तो मैं बता रहा था कि जब एयर इस ग्लास से टकराता है तो उस एयर के अंदर जो प्रेजेंट वाटर वेपर्स हैं वो ठंडा हो जाता है, जो जिसका टेम्परेचर ज्यादा था अब उसका टेम्परेचर कम हो जाता है। तो आपको पता है जब गैस ठंडी होती है तो वो क्या बन जाती है, वापस लिक्विड, ठीक है ना। तो वो जब वाटर वेपर इस ठंडे पानी के कांटेक्ट में आता है तो वो गैस से लिक्विड फॉर्म में आ जाता है और इस ग्लास के वॉल से चिपक जाता है। इसलिए हमें ठंडे पानी के ग्लास के बाहर वाटर वेपर्स दिखाई देते हैं। तो यही इसका आंसर है, ठीक है ना। तो इसी से रिलेटेड और भी बहुत सारे क्वेश्चन है, तो वो आप अपने बुक में से फाइंड करेंगे और सबका आंसर सेम तरीके से आपको लिखना है कि आसपास की एनर्जी को लेके इवेपोरेट हो जाता है तो आसपास कूलिंग हो जाती है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है। तो अब हम इसके आगे एक टॉपिक और रह गया है जो कि आप हमें स्टेट ऑफ Matter के बारे में और पढ़ना है। जो मैंने आपको बताया था कि दो और स्टेट ऑफ Matter है, एक है प्लाज्मा और दूसरा है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ठीक है ना। इसके बारे में हमें समझना है और हमें अपने एन सी ई आर टी की एक्सरसाइज करनी है। तो ये दोनों चीजें जो हैं वो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, यानी कि नेक्स्ट वीडियो जो है हमारे इस चैप्टर की लास्ट क्लास होगी। तो अब हम अपने चैप्टर की लास्ट क्लास में मिलते हैं। तो यहाँ तक आप रिवाइज कर देना, ठीक है ना, यहाँ तक रिवाइज कर लेना। तो thank you for watching.